इंदरास्टे उंट उत्सव आज बीकानेर के डॉक्टर करनी सिंग स्टेडियों में शुरू होगा शुरुवात जुनागर से शोबायात्रा के साथ की जाएगी उंट श्रिंगार, बाल कत्राई, उंट रिते, मिस्स मर्वन और मिस्टर बिकाना प्रतियोगिता यहाँ पर की जाएगी तो उस सब के पहले ही दिन विदेशी और देशी पहिटकों के लिए राइसर के धोरो पर उंट सफारी भी होगी रविवार को रामपुर्या हवेलियो से, राव बिकाजी के टेकरी तक हैरिटेज वाग भी होगी शाम को करने सिक स्टेडियम में सांस्रतिक कारिकरम भी आयज़ित किये जाएंगे तो आपको यहाँ पर अपडेट देदे कि सलानी मस्ती में सराबोर है क्योंकि कैमल फेस्टिवल जो है उसकी शुरुवात आज से हो गई है और रंग अरंग कारिकरम जो है वो आज सुभा से ही शुरू हो गए है तो अंतरास्टे उंट उस्व में उंट श्रिंगार, बाल कत्रई, उंट नित्य एमिस, मर्वन और मिस्टर बिकाना प्रतियोगी ताई जो है इस दोरान की जाएंगी उट सब के पहले ही दिन यारी की आज विदेशी और देशी पहेटकों के लिए राइसर के धोरों पार उंट सवारी आकर्शन का केंद्र बनी हुई है जिसका हर कोई लुट्फ उठाता हुआ भी नजर आ रहा है कि अगाज हो गया है चांदी रो आकास सोनारी धर्थी जो छैल छबीलो महरो राजस्तान आप देख सकते हो किस तरह से जो है लोक कलाकार यहां पर अपना प्रस्तुतियां दे रहे हैं और यही राजस्तान की दरसल सस्क्रती है कि इस तरह से जो है यहां रंगों की दुनिया एक तरह से जम जाती है कुछ लोग हमारे साथ हैं लोकल लोगों से हम बात करते हैं क्या कहेंगे आप टूरिस्ट है आज तो हमारे विकानेर के लिए बहुत बड़ा मेंतुर्थ है यहां केमल फेस्टिवल होने जा रहा है और किस तरह का रंग विरंगे माहुल में बीकानेर कितना सुंदर लग रहा है तो मैं सभी को आंवंतृत करूंगा के आई और बीकानेर फेस्टिवल का हिस्टा बड़िये उट मोट सब का हुस्सा बड़िये और अपनी संस्कृती से जुड़िये थिए कम फेस्टिवल अधिक इसी भी कैमेल को बना देती हैं और यह फरकटिंग कॉंपेटिशन भी यहां पर होगा कैमेल डेकोरेशन होंगे तो तमाम चीजें आप देख सकते हैं अलग-अलग विफिन अंचलों से जो है ग्रूप्स यहां पर आयों है जो यहां पर प्रसूतियां देंगे कोई पंजाब से हैं कोई पूर्वत्तर से हैं तो यह कोशिश है एक पूरा एक तरह से कहिएगा पूरा पैकेज है किस तरह से परिया टम को बढ़ावा दिया जाए तो हम तो यहीं कहेंगे आप भी कैमेल फेस्टिवल की मस्ती में सवरोबार हो जाईए और जम कर कीजिए धौरों पर धम तो सिर्फ देशी नहीं विदेशी सलानी जो हैं वो भी विकाना पहुंच रहे हैं अंतर रास्टे ओंट फेस्टिवल में उम्रे सलानियों में जोरदार उचसा नजर आ रहा है आपको यह तस्वीरे हम दिखा रहे हैं किस तरीके से कैमेल फेस्टिवल का जगाज हो गया है आज पहला दिन है और हर जगा खुबसूरत ओंट नजर आ रहे हैं तो कईयों पर ओंट पर नकाशी की गई है और इसका कॉंपिटिशन भी वकाइदा होता है ओंट की नकाशी होती है उनके फर को यहाँ पर कटिंग करके सजाया जाता है इसके लावा ओंट पर डैकोरेशन होती है रंगरंग कारीक्रम कोते हैं और चितने भी सेलाने पहुँचे हैं और खासकर विदेशेसलानी जैसे ही उन्होने तस्वेरे देखी यह कारीकरम में उन्होने पार्टिसपेट किया उनके जुबा जूबा से सिरफ एक ही शब्द निकला कि इंडिया इस बूटिफू दो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं आज पहला दिन है और पहले दिन इतना खुब्सूरत आगास और हर किसी ने यहाँ पर खुब लुथ उठाया हर कोई इसकारिकरम का आनंद उठाता हुआ नजर आया यहाँ पर कलाकार जो है पार्टिस्पेट्स करने के लिए दूर दूर से आते हैं और यही तो मौका होता है जब कलाकारों को भी एक प्लाटफोर्म मिलता है और जो सेलानी यहाँ पर आते हैं उनको भी इस तरीकी की कारिकरम में पार्टिस्पेट्स करने का मौका मिलता है हर कोई इस खुबसूरत नजारे को अपने कैमरे में कैप करने की कोशिश करता हुआ नजर आया और यही तो संस्कृति है राडस्तान की पूरे देश की और खासकर राडसान में जो भी जाहे राजधानी जैपूर है उदैपूर है जैसरमेर है जोगपूर है पुश्कर है या फिर बिगा नेर है जब भी इस तरीकी के फेस्टिवल यहाँ पर होते हैं तो सैलानियों को यह अपने आप ही यहाँ पर खीच लाते हैं और किसी की जुबाद से निकलता है कि वागई में रादसान बेहत खुब्सूरत है इंडिया हिंदुस्तान जो है वो पूरा बेहत खुब्सूरत है इसकी संस्कृती जो है इसकी जो कला है और इसके जो कलकार है वो अपने आपने ही कनूती जटा लिये हुए हैं और आर किसी को वो अपने और खीचते ले आते हैं तस्वीरे ज़रा देखिएगा बिकाना से है यहाँ पर International Camel Festival 2019 का अगाज हुआ है और आज ही पहले दिन के तस्वीरे हैं और हर को यहाँ पर कहता हुआ नजर आया खासकर वो विदेशी सलानी जो की पहली बार बिकाने राय थे फर्स्ट इंडिया संबादाता लक्षमन ग्राखव ने बिकाना का हूट उत्सव इसकी अपनी पहचान है Camel की अपनी खूबियां है तो इन रोबीले मुचों वालों का अपना जादू है यहाँ पर बहुत सारे कॉंपेटिशन हुए है हमारे साथ यह रोबीले है यह राजस्तान की जो पहनावा है यह पगड़ी है बहुत खूबसूरत लगती है साथी साथ यह बहुत मेहनत करके यहाँ पर आते है कैसा लग रहा है और क्या कहेंगे बहुत अच्छा लग रहा है साब और यह केंबल फेस्टिवल का जो प्रोग्राम है हम तीन साल से आघए यहाँ पर और हमें बहुत अच्छा लग रहा है साल से यहाँ पर आ रहे एक और शेला नी है उनसे भी बात करते हैं वह यहाँ पर आई है किस तरह आप कितना मतलब और नजॉय कर रहे हैं मेरा तो पहली बार है पर इसा वंडरफुल एक्सपीरियंस वहना मैं देखकर इतनी खुश हो गई हूँ कि कैमल भी ऐसे म्यूजिक पे डांस कर दें इसा वंडरफुल एक्सपीरियंस वर में वाट आप आप इस रोभीलाज और यहार मेरी वेलकमिंग पीपला यहां वेरी पालते हैं क्या कैसे होते राजस्तानी में बोल जो काई ठीक है की पीसा वे वह बहुत अच्छा है सरकार ध्यान रहां के उट पाल करो तो पारते हैं इसा करिक्रम होता रहना चाहिए एसा होना तो आप देख सकते हैं कुल मिलाकर विकाना का यह उट उत्सव चाहें देशी झाल..